हम आपको बता रहे हैं और यlie भाना इसी पिनान बा इसमें अपनी लूमनМा इसके लिए तीस दीय रखता लूह में तप्डे का चोड़ाई में लूमनगे ऌपन लूमन लेंगे वट पूरी इस limits को अ दाहर प्लस करतें अब मैं आपको यह एक टुपड़ा हो गया पूरा अब मैं आपको इसकी थेली बनाना से पताती हुए और यह थेली कैसे बनाते हैं इसके लिए अपन इसको यहां से सिलाई मारेंगे और यहां से सिलाई मारेंगे मैं आपको लगा के दिखाती है यह अपन ने यहाँ पर यह सिलाई लगा ली और इस तरफ जो लम्माई ली थी तीसे उसको गर आपको यह जोट दिख रहे हो तो इस पर मत जाना क्योंकि यह मेरे पास पुड़े हुए कपड़े से मैं बना रही है आपको चाय तो टुकड़े से ना चाय फरेस कपड़े से मैं तुझे थोड़े टुकड़े से बना रहे हुए अपन इसको इस तरह से औरी भी करेंगे यहां से चूर पकड़ेंगे जो अपने चूंट लगा लगाया तो औरी कपड़े के लिए मुड़ा था तीस इंच वाला रदरर विजाबा अतुर्व को फेट वान हो तरह से इपना फ 7 की दिलाई जिसके गज़ी के हैं फेट की सीने को पना असके बना जाओने मेरे पास यह इस बनियान से बता पन इस तरह से इतना बिलां लिए जीसे क्यां वो औरे भी जवापन करते हैं तो लंबाई में चला जाते हैं इस तरह से और इस पर मैं यह यह कट लगा देती हूँ इस कट को पकड़के फिर से अपन इसको इस तरह से सिलाई लगाएंगे यह से करके पूरी इस तरह से पूरी सिलाई लगा देंगे और यह जो शिलाई लगाएंगे इस तरह थेली इस तरह दिखने लगी इसके लिए पन को जी दोमें चोड़ पकड़के कटना है ऐसा जब थेली बनाओगे तो कपड़ अपने आप ऐसे हो जाएगा इसको फोड़ा से कट लगा के इसमें पा weary लगा के इस तरह से तैली तो पर खूल देंगे यह तैली अपने इसलिए खुल लेगे इससे अपना नीचे का हिससा हो जाएगा खूलने से ए खुल लगी थैली अपनी सिससे यह दिखने लेगे अब इस पर अपन गले मुड़े का निशान लगए गले मुड़े का चाओ तो आप बन्यान से भी नाप लो और बिना अगर आपके पास नापना हो तो दिखतर जैन्स के मुड़े आठ या साड़े आठ इंच के कपते हैं हुआ है कि अपने ये साड़े आठ का तीरा लिया और साड़े आठ वहकी लगए अब कि अजिए मुड़े अब इस पेपन कला काटेंगे साड़ी तीन इंच चोड़ा यह पीछे के लिए आदा इंच का गला काटेंगे काटेंगे अका कि अजिए अचे अचे अजिए अपने इसके लिए यह हैं पर यह आपकी और इवन ओन्यान कि सब्सक्राइब करें, पक्रणाजर में एक भी दर मुऔर हुं,यानि कि उज्छल मुजम सब्सक्राशन के भी सब्सक्राइब है। इसमे तिलीकर के उप्सक्राइब करें। निकल थे हमें। वास इस तरह मिला के इसी एसी रखेंगे वीच से और यहां पर पाँच इंच का आगे का गला काटेंगे आदा इंच अपना पहली से कटा हुआ है इस तरह से गला अपना शाड़े पाँच इंच का हुआ है आपको यह मैं दूसरी बनें दिखा रहे हैं आपको यह आपका हुआ आगे का परदा इस तरह से यह आगे का गला और यह आगे का परदा यह हो गए आपका पीछे का परदा इसमें यह जो अपने जोंट लगाएते और यह बनियान के लिए वह इस तरह से आएंगे पीछे अब अपन इस पे पोकेट के लिए निसान लगा लएंगे इसके लिए मैं आपको कपड़े से पोकेट बॉक काटना सिखाती हूं अच्छा हुगा कपड़ा है इसमें से मैं आपको पोकेट बनाना बताती हूं पोकेट के लंबाई आप पर लेंगे 14 इंच और चोड़ाई लेंगे आपन ओनवा स्वार हूं आपन्वार हूं आंदाटस में इसकेट क्वाई आपन्ट आपना candidates काफ़गे लेस्पी जवा आपको को दर्कर्बादान Wasला अंपर इस़्ुवां को ऑफ़ई मैं एbn है झालुई आतामसा द highlight और इसो द पोका़ः हम-बार उत weंबढ़े पॉकेट पर अपन इस तरह से थोड़ी से गुलाई लगा देंगे इस तरह से अपनी नीचे की पॉकेट हो गई और ये ये पॉकेट और ये ये मुड्डे वाली पॉकेट इनको भी मापको काटना बताती हूं इसके लिए हमने जिस साथ इंच लंबी और आठ इंच लंबी और साथ इंच चोड़ी ये पॉकेट काट लेंगे आठ इंच ये लंबी हो गई आठ इंच ये लंबी हो गई और साथ इंच ये चोड़ी पॉकेट हो गई ये दोनों पॉकेट हैं इसके लिए अपन चारों तरफ से इस तरह से सिलाई लगा लेंगे इस तरह से थोड़ा थोड़ा कीना पॉकेट हो पर अपन इस तरह से मोड़ते हुए सिलाई लगा लेंगे जिससे अपन को पॉकेट लगाने में आसानी हो गया ये दिहान रखके हैं कि जो पॉकेट अपन लगाते हैं उसे लेफ्ट आर्ट की तरफ लगाते हैं तो अपने दिहान रखना चाहिए कि पॉकेट अपन किस तरह से मूल रहा है इसके लिए अपन ब यह अपन को इदर अंदर से लगानी रहती है इस तरह से अपन अंदर चिपकाते हैं तो अपने ध्यान रखना चाहिए कि यह सिलाई अपनी अंदर आए इसके लिए अपन इसको चाक से मारक कर लें कि यह अपना उल्टा है क्योंकि यह मैंने रखा है ना तो यह सिलाई अंदर यह सीधा आना चाहिए और यह गुलाई मुड्डे की साइट आनी चाहिए इसलिए मैं इसको इदर से ऐसे आपको मोड़ूंगी और मोड़कर भी में दिखाती हो रहते हो